Doston aaj ki is video में हम बात करने वाले हैं कि अपने मोबाइल से गूगल पे के द्वारा लाइट बिल को कैसे भरें। अगर आप भी लाइट बिल भरने वाली लंबी लाइनों से बचना चाहते हैं और अपना कीमती समय बचाना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। गूगल पे के द्वारा लाइट बिल भरने के लिए दोस्तों आपको अपने गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और उसका पिन डाल के उसको लॉगिन कर लेना है।
लॉगिन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे पे बिल का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे इलेक्ट्रिसिटी का एक ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे बिजली वितरण कंपनी का नाम मिल जाएंगे। आप जिस कंपनी का बिजली इस्तेमाल करते हैं उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे इस लिस्ट में अगर आपको अपने बिजली के कंपनी का नाम नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे अपने स्टेट यानी कि अपने राज्य का नाम डालना है। तो उस राज्य के जितने भी बिजली वितरण कंपनी रहेंगे उनके सारे नाम आ जाएंगे। तो वहां से अपने बिजली वितरण कंपनी का नाम सिलेक्ट कर लेना है। बिजली कंपनी का नाम सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा लिंक अकाउंट का। तो दोस्तों आपको यहाँ पे अपना बिजली का अकाउंट नंबर डालना होगा और ये बिल का अकाउंट नंबर आपको उसी बिल पे मिल जाएगा जो हर महीने आपके पास आता है। उसी बिल नंबर को देख के आपको यहाँ पे उसको फिल कर लेना है। तो चलो पहले मैं यहाँ पे उस बिल नंबर को भर लेता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों मैंने उस बिल नंबर को भर लिया है। अब उसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाएगा निक नेम का। तो दोस्तों यहाँ पे आपको निक नेम डालना है। इसको भरना दोस्तों जरूरी नहीं, आप चाहे तो भर सकते हैं अपने याद के लिए, अगर नहीं भरना चाहते तो उसको छोड़ सकते हैं। तो चलो मैं इसको भर लेता हूँ। निक नेम को मैंने यहाँ पे भर लिया है। अब सिंपली आपको करना क्या है कि लिंक अकाउंट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरह का पेज आएगा। तो अब यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो अकाउंट होल्डर नेम है वो आपको यहाँ पे शो कर देगा और आपका जो अकाउंट नंबर है वो भी आपको यहाँ पे शो कर देगा। तो अब यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या है कि आपको नीचे यहाँ पे लिंक अकाउंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे अकाउंट बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके बिल में जो अमाउंट आया है, जो बिल आपका आया है वो आपके मोबाइल में भी यहाँ पे शो करने लगेगा। सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका बिल का अमाउंट कितना आया है और यहाँ पे ड्यू डेट उसका कितना है। तो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी दोस्तों। इसको भरने के लिए पे बिल पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपने बैंक अकाउंट नंबर को सिलेक्ट कर लेना है, जिस अकाउंट नंबर से आप उसको भरना चाहते हो। अब यहाँ पे आपको सिंपली अपने गूगल पे का पिन डालना है और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके जो बिल का अमाउंट था वो यहाँ से कट जाएगा आपके बैंक अकाउंट से और यहाँ पे आपका बिजली का बिल भर चुका है बिना किसी लाइन लगाए, वो भी सिर्फ दो मिनट में। बिजली का बिल भर जाने के बाद दोस्तों अगर आपको उसका डिटेल्स जानना है या फिर उसको कहीं पे शेयर करना है तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद आपके सामने एक लिस्ट आ जाएगी, वहाँ पे आप उसका पूरा डिटेल्स देख सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके उसको किसी को भी शेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों बहुत ही आसानी से आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से गूगल पे के जरिए अपना बिजली का बिल भर सकते हैं बहुत आसानी से बगैर कहीं जाए। तो चलो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद।